Hello dear students, rp method for sure shot 220 plus marks in JEE Mains. आज का ये सेशन क्लास 11th, क्लास 12th और 12th अपीयर्ड यानी कि 12th पास हर वो स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो JEE एस्पिरेंट है और JEE में अच्छा परफॉर्मेंस देना चाहता है। अगर आप रिपीटर स्टूडेंट हैं, अगर आप ड्रॉप लेकर इस साल JEE में अपीयर हो रहे हैं, तो आपको इस सेशन से ये समझ में आएगा कि किस तरह से आपको अपने सिलेबस को अब लास्ट डेज में प्रिपेयर करना चाहिए और किस तरह से फाइनली उसको रिवीजन का शेप देते हुए फाइनली JEE में अपीयर होना चाहिए। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो आज के इस सेशन से आपको ये समझ में आएगा कि टर्म टू के आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के साथ JEE को किस तरह से क्लब करें कि आप 220 प्लस मार्क्स अपने JEE में ज़रूर ला सकें। और अगर आप क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट्स हैं तो आपको आज के सेशन से ये इंसाइट मिलेगी कि किस तरह से पूरे सिलेबस को अपने को कंप्लीट करना चाहिए और क्या हमारे चैप्टर्स का वेटेज किसी एग्जाम में होता है, किसी भी चैप्टर में इनपुट वर्सेस आउटपुट का क्या कॉम्बिनेशन होता है और हमें किन चैप्टर्स पर फोकस हमें जरूर से करना चाहिए। ये सारी बातें आपको आज समझ में आएंगी। आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता दूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले दिनों में जो भी कंटेंट आपके सामने आता है, जो भी कंटेंट हम रिलीज करते हैं वो आपको मिस न हो और आप अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर सकें। 64,000 से ज़्यादा स्टूडेंट इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं और रेगुलरली JEE में अपनी परफॉर्मेंस के लिए सचेत रहते हुए अपना काम कर रहे हैं और बेहतर परफॉर्मेंस की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। राइट। तो चलिए मैं आज के मैं इस सेशन को शुरू करता हूं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं rp method. rp method का मतलब है revision priority method. किस तरह से आपको अपने चैप्टर्स को रिवाइज करना चाहिए, क्या उनका शेप, उनका सीक्वेंस रखना चाहिए, इनपुट वर्सेस आउटपुट को ध्यान में रखते हुए मैंने पूरे सिलेबस को, JEE का जो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस है उसको चार टुकड़ों में ब्रेक किया है और उन टुकड़ों से हमने revision priority डिसाइड की है। तो सबसे पहली जो प्रायोरिटी है मैं उस पर शुरू करता हूं और सबसे पहले मैं फिजिक्स को ले रहा हूं आरपी वन। Priority फर्स्ट जो हमारी होनी चाहिए वो इन चैप्टर्स की होनी चाहिए। ये चैप्टर्स वो हैं जिनमें रिलेटिवली आपको टाइम कम लगता है रिवाइज करने में, पढ़ने में, और इनके ऊपर कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा आता है। इन चैप्टर्स के साथ आपको जो स्कोरिंग एबिलिटी है उसको इंप्रूव करने में बहुत हेल्प मिलती है। आपका एक्यूरेसी लेवल इन चैप्टर्स के साथ बेस्ट होता है और JEE में रेगुलरली इन चैप्टर्स के क्वेश्चंस बहुत अच्छी संख्या में पूछे जाते रहे हैं। लगभग जो पिछले सालों का जो हमारा एक्सपीरियंस है और उस एक्सपीरियंस का साइंटिफिक रिसर्च करते हुए हमारी टीम ने ये पूरा अपना जो कंक्लूजन है उसके बेस पर चार टुकड़ों में इस सिलेबस को हमने ब्रेक किया है। तो सबसे पहले फिजिक्स में मैं बात कर रहा हूं unit dimension, error and kinematics. Short short questions आपको मिलते हैं, एक्यूरेसी लेवल बहुत अच्छा होता है। उसके बाद आता है properties of matter and fluid mechanics. Class eleventh के जो स्टूडेंट्स हैं वो यूजुअली इन चैप्टर्स को एकदम लास्ट में पढ़ते हैं और इनके ऊपर कम टाइम देते हैं, इन्हें इन चैप्टर्स पे कम प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन ये वो चैप्टर्स हैं जो शॉर्ट शॉर्ट आपको एग्जाम में स्कोर देते हैं और एक अच्छी रैंक आपकी प्रोवाइड कर सकते हैं। S H M, waves, heat and thermodynamics. Heat and thermodynamics फिर से उसी तरह का चैप्टर है जिसमें आप अपना एक्यूरेसी लेवल 100% एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एसएचएम ओवरऑल पूरी मैकेनिक्स को आपके सामने खोल के रख देता है, वेव्स उसी के साथ जुड़ा हुआ यूनिट है। इसी तरह से मॉडर्न फिजिक्स, सेमीकंडक्टर डिवाइसेज, ये वो पोर्शन है जो क्लास ट्वेल्थ का है, लेकिन कम टाइम में कम एफर्ट्स के साथ बहुत अच्छा स्कोर इस पोर्शन में किया जा सकता है। ऑप्टिक्स इसी तरह का दूसरा पोर्शन है। ये पहले तीनों यूनिट्स क्लास इलेवेंथ से आते हैं और बाद के दोनों यूनिट्स क्लास ट्वेल्थ से आते हैं। मैंने जानबूझकर जो ग्रुप्स बनाए हैं, जो revision priority वन रखा है या टू रखा है या थ्री या फोर रखा है, इसमें इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के हर उस कॉम्बिनेशन को प्लान किया है जिससे आपको JEE में स्कोर करने में बहुत हेल्प मिलती है। इसके बाद हम बात करते हैं केमिस्ट्री की। तो केमिस्ट्री में हम सबसे पहले बात करेंगे periodic table, chemical bonding, coordination compounds, D and F block. मैं आपको एक चीज और बता दूं, इस सेशन को लास्ट तक जरूर देखिए। सिर्फ ये मत समझिए कि आपको केवल चैप्टर्स के नाम मिल जाएंगे, चैप्टर्स की सीक्वेंस पता चल जाएगी तो आप इसको इंप्लीमेंट करना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि एक इसमें खास बात है कि इस पूरे मेथड को इंप्लीमेंट कैसे करना है ये भी मैं आपको साथ में बताऊंगा, इसलिए पूरे सेशन पर बने रहिए। ये केवल चैप्टर्स हैं और ये सीक्वेंस नहीं है, ये चैप्टर्स की प्रायोरिटी फर्स्ट है, ये सीक्वेंस नहीं है। इसकी सीक्वेंस हमें कैसे प्लान करनी है वो भी मैं आपको साथ में बताऊंगा, क्योंकि वो हर अलग-अलग स्टूडेंट के लिए अलग-अलग, अ, हो सकती है। तो यहां पर सबसे पहले हम बात कर रहे हैं पीरियोडिक टेबल, केमिकल बॉन्डिंग, जो कि क्लास इलेवेंथ का पोर्शन है और ओवरऑल केमिस्ट्री का पूरा जो एक विजन है वो आपके सामने ब्रॉडली ओपन कर देते हैं। इसी के साथ आता है coordination compounds D and F block, जो कि क्लास ट्वेल्थ के पोर्शन है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के साथ के ऊपर अच्छे सिंपल क्वेश्चंस बनते हैं, JEE में बहुत अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, अच्छी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पूरा का पूरा यूनिट ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से आता है। D and F block coordination के साथ ही जुड़ा हुआ है, इसलिए हमें इसको यहीं पर रिवाइज करना चाहिए। बेहतर परफॉर्मेंस के लिए, बेहतर एक्सपेक्टेशन के साथ हम यहाँ पर इन चैप्टर्स को क्लब करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। इसके बाद आता है फिजिकल केमिस्ट्री का एक portion, thermodynamics, solution, solid state and surface chemistry. यहां भी मैंने इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ को मिक्स करने की कोशिश की है। थर्मोडायनामिक्स क्लास इलेवेंथ से आता है। थर्मोडायनामिक्स को ग्रुप वन में रखने का दूसरा एक और बहुत बड़ा रीजन है कि आप हीट एंड थर्मोडायनामिक्स फिजिक्स में भी यहां पर रिवाइज करते हैं, इसलिए ग्रुप वन में केमिस्ट्री का थर्मोडायनामिक्स भी साथ में रिवाइज किया जाना चाहिए। इसी के साथ साथ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पोर्शन मैंने लिया है, जो कि आईयूपीएसी आइसोमेरिज्म जो इनिशियल पोर्शन है। उसके बाद general organic chemistry, hydrocarbon, halogen derivatives. Maximum portion ये इलेवेंथ का पोर्शन है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। और इसके बाद आता है पॉलीमर एंड बायोमोलिक्यूल्स, ये ट्वेल्थ का पोर्शन है। Chemistry in everyday life and environmental chemistry, जो कि uh, एक कंप्लीट थियोरेटिकल चैप्टर है, लेकिन हर साल इस पार्ट से JEE में क्वेश्चंस पूछे जाते रहे हैं। एक बात मैं आपको और बता देता हूं कि ये जो चैप्टर्स मैं यहां बता रहा हूं, स्पेशली सीबीएसई के जो स्टूडेंट्स हैं, क्लास ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं, वो इस बात पर ध्यान जरूर दें कि इनमें से, इन सभी चैप्टर्स में से टर्म वन, टर्म टू में आपके कुछ यूनिट्स डिलीट कर दिए गए थे, लेकिन JEE में आपको वो पूरे यूनिट्स कंप्लीट करने हैं, इसीलिए इन चैप्टर्स का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है और ये चैप्टर्स आपको JEE में बहुत अच्छा बूस्ट देते हैं। इसके बाद अगर हम मैथ्स की बात करते हैं तो मैथ्स में progression, determinant and matrices class 11th और क्लास ट्वेल्थ का कॉम्बिनेशन प्लान किया है। इसी के साथ साथ आता है सेट एंड रिलेशन, जिसका शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आता है, functions, limit continuity, differentiability, methods of differentiation, tangent normal, mean value theorems and rate measurement, जो कि कंप्लीट डिफरेंशियल कैलकुलस को यहां पर कवर कर लेता है। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों का मिक्सिंग यहां पर हमने किया है। उसी के साथ साथ indefinite and definite integration, area, differential equations, vector and three D बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है। JEE में बहुत अच्छे क्वेश्चंस, बहुत सिंपल क्वेश्चंस बनते हैं। दो से तीन क्वेश्चन आपको इस वाले यूनिट से मिल जाते हैं। Mathematical reasoning and statistics, short short दो क्वेश्चन यहां से बनते हैं। तो ये ग्रुप वन ऐसा ग्रुप है जो आपके JEE का इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों को मिलाकर लगभग 40% सिलेबस कवर कर लेता है। और 40% सिलेबस यानी अगर आपने केवल ग्रुप वन पर भी फोकस किया तो यकीन मानकर चलिए कि आप JEE में इस पर्टिकुलर पोर्शन से बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अपने स्कोर को लगभग आप 160 तक पहुंचा सकते हैं। ये पोर्शन ऐसा है। इस पोर्शन के ऊपर भी अगर आप कमांड कर लेते हैं तो भी आपको JEE में 160 का टोटल देखने को मिल जाएगा। यकीन मानकर चलिए, केवल ग्रुप वन की अभी मैं बात कर रहा हूं और ये पूरा सिलेबस भी कवर नहीं करता है, लेकिन प्रायोरिटी में हमें इन चैप्टर्स को पहले रखना चाहिए। अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं और इस साल आप अपने बोर्ड का एग्जामिनेशन भी देने जा रहे हैं, टर्म टू आप अगर देने जा रहे हैं, तो आप ध्यान से देखिए, स्पेशली टर्म टू के ही चैप्टर्स यहां पर प्लान किए हुए हैं, जैसे मॉडर्न फिजिक्स हो गया, सेमीकंडक्टर ऑप्टिक्स हो गया, इसी तरह से इंटीग्रल कैलकुलस हो गया है, वेक्टर थ्री डी हो गया है। ये वो पोर्शन है जो टर्म टू में एज इट इज पूछा जाने वाला है। Coordination compound, D and F block हो गया, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री हो गया, ये पोर्शन टर्म टू में भी आपको हेल्प करेगा। तो आप अपनी प्लानिंग उसी तरीके से कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि क्या हमें फिजिक्स को सबसे पहले फिनिश कर देना चाहिए, उसके बाद केमिस्ट्री उठाना चाहिए, उसके बाद हमें मैथ्स उठाना चाहिए, या फिर हमें एक चैप्टर यहां से, एक यूनिट यहां से, दूसरा यूनिट यहां से, इस तरीके से करना चाहिए। देखिए, मैं सजेस्ट करता हूं कि आपको डेली कम से कम दो सब्जेक्ट तो डेली आपको पढ़ने ही चाहिए, प्रेफरेबली तो तीनों ही सब्जेक्ट्स आपको डेली पढ़ने चाहिए। लगभग आप दो से तीन घंटा अपना एक सब्जेक्ट को दें, फिर दो से तीन घंटा आप दूसरे सब्जेक्ट को दें, दो से तीन घंटा आप तीसरे सब्जेक्ट को दें। अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं तो JEE का प्रिपरेशन आप लगभग दो से तीन घंटे तक करें और उसके बाद उस वाले चैप्टर्स को जो आपने कवर किया है, अगर वो टर्म टू के पोर्शन के आते हैं तो आप साथ में एक घंटा फिर टर्म टू के लिए भी दें। इस तरह से डेली आउटपुट आप लगभग अगर दस घंटे का यहां पर बनाकर चलते हैं तो आप टर्म वन के, टर्म टू के और JEE के इस आरपी वन ग्रुप के जो चैप्टर्स हैं इनके ऊपर बहुत अच्छा कमांड कर लेंगे और अपना स्कोर 160 तक जरूर पहुंचा देंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है और मैं इस पर बहुत मतलब कमिटमेंट के साथ आपसे बोलता हूं कि हाँ, आप ऐसा कर सकते हैं। आपको सिर्फ अपने फोकस को इंक्लाइन करने की जरूरत है जिससे आप ये सारा काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अब इन चैप्टर्स को एक साथ यहां रखने का reason, periodic table, chemical bonding, coordination, D and F block, ये चैप्टर्स ऐसे हैं जिनको आप अगर एक साथ पढ़ते हैं तो आपको कम एफर्ट्स लगते हैं, ज्यादा अच्छा आउटपुट आता है। तो इसी तरह से हमने यहां पर ये प्रिपरेशन किया है और ये ग्रुप वन का पोर्शन है जो कि आपको 160 मार्क्स आपके JEE में जरूर प्रोवाइड कर सकता है। इसके बाद अगर मैं ग्रुप टू की बात करता हूं तो जो आरपी टू ग्रुप में आते हैं, जो revision priority टू हमारा है, उसमें आता है electrostatics, gravitation, capacitance and current. Current electricity जिसको हम बोलते हैं, ये फिजिक्स में हो गया। केमिस्ट्री में atomic structure, chemical kinetics, S and P block, metallurgy, ये वो पोर्शन हो गया। वापस से इनऑर्गेनिक का पोर्शन है, केमिकल बॉन्डिंग जस्ट यहां पर आपने किया है, एस एंड पी ब्लॉक आप साथ में कर लें तो इनऑर्गेनिक का ऑलमोस्ट पूरा पार्ट आपका कवर हो जाता है। और यहां तक आते आते आपका जो सिलेबस है वो इस लेवल पर आपके सामने एक्सपोज हो जाता है कि आप JEE में अपना 200 तक अपना स्कोर पहुंचा सकते हैं। और मैथमेटिक्स की अगर बात करते हैं तो monotonicity, maxima minima, set and relation and equation, point and straight line, ये वो पोर्शन है जिसमें आप अपना जो पोर्शन, जो आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के दो चैप्टर्स हमने स्पेशली यहां पर लिए हैं और maxima minima, monotonicity, differential calculus का एप्लीकेशन पोर्शन को हमने यहां पर कवर किया है। इस पोर्शन को अगर आप लेकर चलते हैं, सेट एंड रिलेशन को मैंने यहां पर आपके लिए चॉइस दिया है, वो इसलिए दिया है क्योंकि फंक्शन के साथ सेट एंड रिलेशन करते हैं, बहुत छोटा सा चैप्टर है और इसका काफी सारा पोर्शन फंक्शन में भी आपको हेल्प करता है, बहुत छोटा सा चैप्टर है। लेकिन अगर मान लीजिए आप टर्म टू के प्रिपेयर कर रहे हैं और आप अगर ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं तो आप यहां पर इस पोर्शन को स्किप कर सकते हैं और उसको यहां पर रख सकते हैं। ये आपके अपने परफॉर्मेंस, अपनी जो अभी तक की प्रिपरेशन लेवल है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस सेट एंड रिलेशन पोर्शन बहुत छोटा सा यहां रखें या यहां रखें। लेकिन ग्रुप टू तक आते आते आपका ये पोर्शन अगर आपने रिवाइज कर लिया तो आप यकीन मानकर चलिए कि आपका स्कोर 200 क्रॉस कर जाएगा JEE में। अभी भी बहुत सारे चैप्टर्स JEE के बचे हुए हैं। यूजुअली मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स को जिन चैप्टर्स में ट्रबल ज़्यादा आती है, जिन चैप्टर्स में वो फंसे हुए होते हैं, जिसमें टाइम ज़्यादा लगता है, वो मेजॉरिटी पोर्शन उन स्टूडेंट्स का टाइम का किल कर देता है और उनकी परफॉर्मेंस पर इंपैक्ट आता है। इसीलिए मेरा सजेशन है कि आप अपनी प्रायोरिटी इस ऑर्डर में रखें। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है, इसको आपको कंप्लीट करने में, इसमें रिवाइज करने में भी आपको टाइम ज़्यादा लगता है। करंट इलेक्ट्रिसिटी इंपॉर्टेंट है, रिवाइज करने में टाइम ज़्यादा लगता है। यहां पर आने के बाद एक्यूरेसी लेवल भी 100% यूजुअली नहीं हो पाता, लेकिन ग्रुप वन के पोर्शन में एक्यूरेसी लेवल 100% हो जाता है। इसलिए अपनी प्रायोरिटी इस तरह से आप सेट करें तो आप अपना स्कोर इन दो ग्रुप्स के साथ भी लेते हुए चलते हैं तो 200 तक आप अपना स्कोर पहुंचा सकते हैं। इसके बाद मैं ग्रुप थ्री की बात करता हूं तो ग्रुप थ्री में जो आरपी थ्री है, revision priority थर्ड, यहां पर आपको मैंने दिया है फिजिक्स में अगर हम बात करें तो लॉज ऑफ मोशन आ गया, फ्रिक्शन आ गया, work power energy, conservation laws and rotational motion. ये वो पोर्शन है जिसमें मेजॉरिटी स्टूडेंट्स अनकंफर्टेबल फील करते हैं या उतना कॉन्फिडेंस जनरेट नहीं कर पाते हैं। ये थोड़ा सा टाइम डिमांडिंग पोर्शन भी कहा जा सकता है। इसी तरह से इनमें एक्यूरेसी लेवल भी बहुत अच्छा नहीं आता है, इसलिए यूजुअली मैंने यहाँ पर ग्रुप थ्री में रखा है। अगर इन चैप्टर्स का ईजी क्वेश्चन आता है तो यूजुअली बन जाता है स्टूडेंट से, लेकिन अगर टफ क्वेश्चन आ जाता है तो यहाँ पर उस लेवल का क्वेश्चन बनाना मुश्किल हो जाता है कई बार, इसलिए इसे हमने ग्रुप थ्री में रखा है। ग्रुप थ्री में केमिस्ट्री में स्टोइकियोमेट्री आ जाता है जिसमें मोल एंड रेडॉक्स आ गया, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आ जाता है, oxygen and nitrogen containing compounds आता है, और इसी तरह से मैथ्स में complex number and conic section जिसमें पैराबोला, एलिप्स एंड हाइपरबोला आ गया। तो ये पोर्शन वो है जो कि कनेक्टेड भी है। इन इस कॉम्प्लेक्स नंबर अपने आप में एक इंडिपेंडेंट चैप्टर है, थोड़ा सा टफ भी हो सकता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स का इसमें कॉन्फिडेंस लेवल रिलेटिवली कम होता है। हमने इन चैप्टर्स को इसीलिए revision priority थ्री में रखा है और मैं सजेस्ट करूंगा कि इसी ऑर्डर में आप काम करें, राइट। तो ग्रुप वन एंड ग्रुप टू ये भी अगर आप कर लेते हैं ढंग से और उसके बाद आपने revision priority थ्री पर लिया तो आप यकीन मानकर चलिए कि आप अपने स्कोर को बहुत अच्छे लेवल पर ले जाते हैं। ग्रुप फोर की मैं बात करता हूं। ग्रुप फोर में magnetic effect of current, EMI, AC and EMW and बाकी बचे हुए जो भी चैप्टर्स हैं वो आ जाते हैं। केमिस्ट्री में gaseous state, chemical equilibrium, ionic equilibrium, ये जो पोर्शन है केमिकल इक्विलिब्रियम, आयनिक इक्विलिब्रियम, ये टाइम डिमांडिंग पोर्शन है। क्वेश्चंस कई बार आयनिक इक्विलिब्रियम के बहुत टफ भी हो जाते हैं, इंटरेस्टिंग बहुत है, इसलिए कई बार स्टूडेंट्स इसको रिवीजन में पहले ले लेते हैं। लेकिन मेरा सजेशन है कि आप अपनी प्रायोरिटी इस तरीके से प्लान करें जिससे आपको बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस मिले अपने सब्जेक्ट के ऊपर, ओवरऑल ग्रिप आपकी बने और आप ज़्यादा स्कोर ला सकें। इसी तरह से मैथमेटिक्स में permutation, combination, probability, trigonometry, trigonometry में यूजुअली तीन चार चैप्टर्स आ जाते हैं, सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल आ जाता है, trigonometric ratio, trigonometric equations and inverse trigonometric function, ये सब कुछ यहाँ पर आ जाता है। साथ में बाइनोमियल थ्योरम जो कि वाकई थोड़ा सा कई बार इन आ, मतलब डिस्कम्फर्ट देता है स्टूडेंट्स को, इसमें इतना कॉन्फिडेंस जनरेट नहीं हो पाता है। और इसी तरह से कुछ भी जो बाकी बचे हुए चैप्टर्स हैं वो आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो अगर आप ग्रुप्स बनाकर इस तरह से प्रायोरिटी सेट करेंगे, जो rp method जिसको मैं नाम दे रहा हूँ revision priority method, अगर आप इसको लेकर चलेंगे तो डेफिनेटली आप अपना स्कोर बहुत अच्छा पहुंचा सकते हैं। और ग्रुप वन एंड ग्रुप टू भी अगर आप ठीक से कंप्लीट करते हैं, एक अच्छे लेवल पर आप अपना रिवीजन पर फोकस करते हुए उसको काम करते हैं, तो डेफिनेटली आप अपने टोटल को 200 से ऊपर ले जा सकते हैं। और कुछ क्वेश्चंस अगर आप यहां से भी बना देते हैं ग्रुप थ्री एंड ग्रुप फोर से, तो श्योर शॉट आप 220 का टोटल क्रॉस कर जाते हैं JEE Main में, जो कि अपने आप में बहुत अच्छा टोटल है। टॉप एनआईटीज में आप पहुंच जाते हैं, टॉप रैंक्स में आपकी पोजीशन आ जाती है और यकीन मानकर चलिए कि लगभग 3000 के अंदर अंदर आप अपनी रैंक को पुश कर देते हैं अगर आप इस लेवल पर टच कर जाते हैं, इस स्कोर को टच कर जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने स्टडीज को अब इस मोमेंट पर इस तरह से शेप दें और आगे की प्लानिंग इस तरीके से करें कि आप अपना स्कोर बेहतर ला सकें, अपने एफर्ट्स का मैक्सिमम एडवांटेज ले सकें। और उसके लिए ज़रूरी है rp method को फॉलो करना, revision priority method को फॉलो करना। और जो ग्रुप्स मैंने बनाए हैं इन्हीं ग्रुप्स के अकॉर्डिंग आप अपनी सीक्वेंस प्लान कीजिए और अपना स्कोर आगे बढ़ाइए। साथ में मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर हैं, अगर आपने, अ, eCareerPoint ऐप जो है हमारा, जो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, वो डाउनलोड नहीं कर रखा है तो डाउनलोड ज़रूर कर लीजिए। इस ऐप पर बहुत सारा कंटेंट अवेलेबल है, बहुत सारे कोर्सेज जो हमारे होते हैं, बहुत सारे फ्री कोर्सेज और पेड कोर्सेज, सभी तरह के कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। ये आपको अपनी प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करेंगे। जैसे मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दूँ, अभी रिसेंटली फर्स्ट मार्च से हमारा crash course for JEE Main शुरू किया जा रहा है। उसकी इन्फॉर्मेशन, उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पर मिलेगी और वो कोर्स इसी ऐप पर रन होगा। ये कोर्स आपको डेफिनेटली अपनी रैंक को बूस्ट करने में बहुत हेल्प करेगा, इसलिए इस ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए, अपनी प्रिपरेशन को फाइनल शेप दीजिए। Thank you very much, wish you all the best.